दिमागी कीड़ा, दिमाग में कीड़े पड़ जाना, इस तरह के शब्द तो हमने कई बार सुने हैं, लेकिन क्या कभी आपने दिमाग का कीड़ा देखा है, क्या कभी आपने किसी के दिमाग में कीड़ा देखा है और क्या आप जानते हैं, कि दिमाग में कीड़े असल में प कि दुनिया में अपने आप में ये पहला केस है 74 साल की एक लेडी के दिमाग में जिंदा कीड़ा पाया गया है इस लेडी के दिमाग में कीड़ा है इसका पता तब लगा जब लेडी ने डॉक्टर्स को शिकायत की कि उसे निमोनिया है, पेट में दरद है सूखी कासी है और सिरदर्द है कुछ महीनों तक तो डॉक्टर्स ने स्टीरोइट और दवाईयों से इलाज किया लेकिन 2022 में महीला को डिप्रेशन की शिकायत हो गई और महीला को भूलने की बिमारी भी हो गई जिसके बाद डॉक्टर्स ने महीला के ब्रेशन का MRI स्कैन किया तो उन्हें ब्रेशन में ही गडबडी लगी डॉक्टर्स ने महीला को ब्रेशन की सलाह दी कीडऺ कीड़ा मिला इस कीड़े को पेरिसाइट कहा जाता है और ये कीड़ा तीन इंच लंबा था और चमकीले लाल रंग का था सबसे बड़ी बात एक्सपर्ट का कहना है कि इस तरह से कभी भी किसी इंसान के दिमाग में कीडे नहीं पाए गए हैं और ये जो कीड़ा इस महिला के दिमाग में मिला है वो कीडे अक्सर सांप में पाए जाते हैं जब महिला से उनकी स्नेक्स को लेकर कोई हिस्ट्री पूछी गई कि क्या अगब भी आपका सांपों से आमना सामना हुआ है तो महिला ने इस बात से न कारा। डॉक्टर इस बात से हैरान थे कि सांप में पाये जाने वाला ये कीड़ा महिला के दिमाग तक कैसे पहुँचा। तब डॉक्टर ने पता लगाया कि आखिर महिला जिस एरिया में रहती है क्या वहाँ पर सांप होते हैं क्या लाइफस्टाइल है तो डॉक्टर को पता चलता है कि महिला के घर के पास एक नदी है जहां पर कहीं सारे सांप पाये जाते हैं। गार्डन में आया हो पालक के उपर उसने अंडे दिये हो और वो अंडे वाला ही पालक महिला ने खा लिया हो जिस कारण वो अंडे से निकला कीडा महिला के दिमाग तक पहुँच गया। डॉक्टर के करियर में ये पहला केस था